आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है कच्चा लहसुन का उपयोग कितना फायदेमंद है, और साथ ही हम यह भी जानेंगे कि कच्चे लहसुन का उपयोग किसे करना चाहिए और कब और कितनी मात्रा में करना चाहिए। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, लहसुन का उपयोग लगभग लगभग हर घर में होता है। यह बड़ी ही आसानी से हर घर के किचन में मिलने वाली औषधि है। लहसुन का उपयोग लगभग लगभग पूरी दुनिया में तरह तरह के व्यंजनों को बनाने तथा उनके स्वाद को बढ़ाने में किया जाता है, और न केवल भोजन का स्वाद बढ़ाने के लिए बल्कि स्वास्थ्यवर्धक और औषधीय गुणों के कारण भोजन में लहसुन का उपयोग बहुत पहले से ही होता आ रहा है। प्राचीन भारत में लहसुन का इस्तेमाल औषधीय और भूख बढ़ाने वाले फायदों के लिए किया जाता था। लहसुन को प्राकृतिक एंटीबायोटिक भी कहा जाता है। यह गर्म प्रकृति का होता है। अब आइए लहसुन के फायदे को जानते हैं। दोस्तों, लहसुन के तो बहुत सारे फायदे हैं, उनमें से कुछ फायदों को एक एक करके हम आगे की वीडियो में जानेंगे। तो चलिए जानते हैं। नंबर एक, लहसुन दिल के स्वास्थ्य के लिए है फायदेमंद। लहसुन दिल को स्वस्थ बनाने के लिए एक अच्छा आहार है। लहसुन में बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने की ताकत होती है, क्योंकि लहसुन में सल्फर पाया जाता है जो खराब कोलेस्ट्रॉल कम करने में मदद करता है। इसके सेवन से रक्त परिसंचरण में सुधार होता है, कोलेस्ट्रॉल कम होता है तथा हृदय रोग को रोकने में मदद मिलती है। लहसुन के उपयोग से दिल का दौरा या स्ट्रोक का जोखिम कम हो जाता है। दोस्तों, लहसुन के हृदय संबंधी लाभ पाने के लिए आपको रोजाना सुबह दो या तीन कली कच्चे लहसुन को छीलकर गुनगुने जल से सेवन करने से हृदय स्वास्थ्य में सुधार होता है तथा हृदय के रोग से मुक्ति मिलती है। नंबर दो, लहसुन खून साफ करने में मदद करता है। दोस्तों, लहसुन शरीर के हर एक अंग के लिए फायदेमंद है और उनमें से एक फायदा यह भी है कि यह खून साफ करने में मदद करता है। यदि आप रोजाना एक से दो कली कच्चे लहसुन को गुनगुने जल के साथ इस्तेमाल करते हैं तो यह आपके शरीर से टॉक्सिन निकालने में मदद करता है, क्योंकि यह शरीर का तापमान बढ़ाने में मदद करता है और शरीर का तापमान बढ़ने से प्राकृतिक तरीके से टॉक्सिन निकलता है, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा है और खून को साफ करता है। नंबर तीन, इम्यूनिटी को स्ट्रांग करता है। दोस्तों, लहसुन में अच्छी क्वालिटी का एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो शरीर को फ्री रेडिकल्स से बचाते हैं और यही फ्री रेडिकल्स हमारे शरीर में बीमारियां बनने का मुख्य कारण होते हैं। लहसुन में एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा अच्छी रहती है, जिससे इम्यूनिटी स्ट्रांग रहती है और शरीर बहुत सी बीमारियों से बचता है। नंबर चार, सर्दी और खांसी में आराम दिलाता है। दोस्तों, लहसुन का एक गुण यह भी है कि यह एंटीबायोटिक और एंटीवायरल गुण से भरपूर होता है, जिसके कारण यह सर्दी और खांसी के लिए अद्भुत उपचार है।
यह अस्थमा और श्वास संबंधी रोगों में भी लाभकारी है। नंबर पाँच, लहसुन फंगल इन्फेक्शन से करता है सुरक्षा। दोस्तों, लहसुन में फंगल इन्फेक्शन से लड़ने की शक्ति होती है। इसमें एंटी फंगल गुण पाया जाता है, जिसके कारण यह दांत जैसे फंगल इन्फेक्शन को जड़ से खत्म कर सकता है। दांत से प्रभावित जगह पर लहसुन का पेस्ट या लहसुन का तेल लगाने से लाभ मिलता है। नंबर छः, एंटी एलर्जिक है लहसुन। दोस्तों, लहसुन बंद नाक, छींके आना और आंख से पानी आने जैसी एलर्जी के लक्षणों से आराम दिलाता है और उन्हें ठीक करने में मदद करता है। लहसुन में उत्तम एंटीवायरल और एंटी इंफ्लामेटरी गुण पाए जाते हैं, जो शरीर को विभिन्न प्रकार की एलर्जी से लड़ने में मदद करता है। नंबर सात, पाचन क्रिया को बेहतर करने में मदद करता है। दोस्तों, यदि लहसुन का प्रयोग उचित मात्रा में किया जाए तो यह पाचन शक्ति को बढ़ाने का कार्य करता है और पेट के कार्यों को नियंत्रित करता है। पाचन तंत्र के लिए सबसे फायदेमंद का खाद्य पदार्थों में से एक लहसुन है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि लहसुन का ज़्यादा मात्रा में सेवन किया जाए, क्योंकि यह पाचन तंत्र को परेशान कर सकता है और पेट में जलन कर सकता है। यह शरीर में मौजूद घातक पदार्थों को नष्ट करने का कार्य करता है और पाचन रस के स्राव को बढ़ाता है। नंबर आठ, लहसुन कैंसर को रोकने में है सहायक। दोस्तों, लहसुन में कैंसर विरोधी गुण पाए जाने के कारण यह कैंसर को रोकने में सहायक है। यह कैंसर के ट्यूमर में खून को जाने से रोकता है। यह पेट, गैस्ट्रिक और कोलन कैंसर को रोकने में विशेष कार्य करता है। यह कुछ प्रकार के ट्यूमर पर भी रोक लगाता है। जिन लोगों के पारिवारिक इतिहास में कैंसर से लोग पीड़ित थे, उन्हें इस प्रकार के खतरे से बचने के लिए हफ्ते में कम से कम दो दिन कच्चे लहसुन की दो से तीन कलियों का प्रयोग करना चाहिए। इसके अलावा लहसुन के और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, जिनको अगर विस्तार से बताया जाए तो शायद वीडियो एक या दो घंटे की हो जाएगी। तो आइए शॉर्ट में ही लहसुन के उन और फ़ायदों को जान लेते हैं। दोस्तों, लहसुन वजन को कम करने में सहायक है। लहसुन दांत दर्द से राहत दिलाने में है उपयोगी। लहसुन गठिया के दर्द को भी कम करता है। इसके अलावा लहसुन हाई बीपी के मरीजों के लिए भी है फ़ायदेमंद। यह शुगर के लेवल को सामान्य रखने में मदद करता है। लहसुन वजन कम करने में भी सहायक है। यह आंतों की सुरक्षा करता है। यह हड्डियों को मजबूती देता है और दिमाग की सेहत के लिए अच्छा है। यह आंखों की कमजोरी को रोकता है और त्वचा को सुंदर बनाने में मदद करता है। लहसुन बालों के लिए भी फ़ायदेमंद है। इसके अलावा लहसुन के बहुत सारे फ़ायदे हैं जिनको किसी अलग वीडियो में विस्तार से बताऊंगा। अब आइए जानते हैं कि लहसुन के सेवन से हमें क्या-क्या नुकसान हो सकता है तथा लहसुन को हमें किस प्रकार इस्तेमाल करना चाहिए और किसे इस्तेमाल करना चाहिए और किसे नहीं इस्तेमाल करना चाहिए।
दोस्तों, जहां पर लहसुन के उपयोग के बहुत सारे फायदे हैं, वहीं पर इसके नुकसान भी हैं, जिसका ज्ञान सही प्रकार से इस्तेमाल करने और उन दुष्प्रभावों से बचने के लिए आवश्यक है। लहसुन के नुकसान को अच्छे प्रकार से जान लें। दोस्तों, लहसुन का उपयोग ब्लोटिंग, पेट फूलना, गैस, गंदी सांस जैसी समस्या उत्पन्न कर सकता है। यदि आप पेट और पाचन क्रिया के रोग से ग्रस्त हैं तो आपको ज़्यादा मात्रा में लहसुन का सेवन नहीं करना चाहिए। लहसुन रक्त पतला करने में मदद करता है, इसलिए रक्त पतला करने वाली दवाओं के साथ इसका उपयोग न करें। लहसुन का सेवन ज़्यादा मात्रा में करने से पेट व गले में जलन हो सकती है। इस प्रकार के प्रयोग को गर्भवती महिलाओं को नहीं करना चाहिए। ज़्यादा उचित होगा कि यदि आप अपने डॉक्टर की सलाह पर लहसुन का उपयोग करें। यदि अब भी आपके मन में कोई प्रश्न हो तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद।